आगे बढ़ब। चलो हमरे मन आप देखब मड़ुआ कर बारे में। इकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है। मड़ुआ कर उन्नत प्रभेद ए चार सौ चार आहे। इकर तैयार होए बेरा 115 से 120 दिन आहे। इकर औसत उपज 26 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टर होयल। इकर औरो गुण मन है कि ई मध्य आगत आहे। खेती कर काम जेकर में हमरे मन देखब कि खेत कर तैयारी का लखे करल जाए, बुने कर बेरा कौन कौन है, बिहिन कर दर का लखे रही, इकर निकाई गुड़ाई का लखे होई। चलो सबसे आगे हमरे मन देखब कि खेती कर तैयारी। तीन चार धाव खेत के बेस नियर जोइत के पाटा चलाए देख चाहिए। गोबर कर सड़ल माइंद के पाँच टन प्रति हेक्टर कर दर से बेस नियर मिसाए देख चाहिए, काहे कि मड़ुआ टाण भूमि में बुनल जायल सेले पानी निस्काय कर पूरा प्रबंध होए चाहिए। ख आहे बुने कर बेस बेरा। जून कर मधे बिचड़ा लगिन बिहिन के नर्सरी में गिराए देवें। चार हफ्ता बादे बिचड़ा के उखराए के रोपनी कर देवें। दर से दर कर दूरी 25 से 30 सेंटीमीटर होए चाहिए। अब बिहिन कर दर का लखे रही। इकर बिहिन 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर में लगाए देख चाहिए। इकर में उर्वरक कर प्रयोग। इकर ले 40, 30, 20 किलोग्राम एन पी के प्रति हेक्टर दे देख चाहिए। यूरिया कर प्रयोग रोपनी बेरा 20 किलोग्राम प्रति हेक्टर होए चाहिए। रोपनी कर 25 से 30 दिन कर बाद 25 किलोग्राम प्रति हेक्टर में करे चाहिए। डीएपी के रोपनी बेरा पैंसठ किलोग्राम प्रति हेक्टर में रोपनी बेरा कह देख चाहिए। इकर निकाई और गुड़ाई पहिल धाव पंद्रह दिन में और दोसर धाव 25 से 30 दिन कर बादे निकाई गुड़ाई करे दरकार आहे। पहिल धाव निकाई करल कर पाँच दिन बादे 45 किलोग्राम यूरिया प्रति हेक्टर कर दर से खड़ी फसल में डाल देवें। अब फसल कर संरक्षण का लखे करे है ओहे भाई पिलवा मनक रोकथाम। इकर पिलवा है लाही। ई मन जमा होई के रहना जे फसल कर पतई कोमल डांटी और डायर मनक रस के चूस के उमन के कमजोर बनाए देल। फसल मन में चिमटी कर रहेक माने की लाही लागेक असार आहे। इकर रोकथाम जैसन जरूरत बुझाए उसने है। फसल मन में डायमेथोएट या मोनोक्रोटोफॉस या मिथाइल डेमोटीन एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी कर छिड़काव जरूर कर देवें। बीमारी से रोकथाम। इकर बीमारी है झुलसा बीमारी। धान कर झुलसा बीमारी लखे पतई हेठे बटे छोटका छोटका गोल या अंडाकार या हलुक गाढ़ा भूरा रंगक उभरल चकता बन जायल, मधे में राख नियर हो जायल। इकर रोकथाम धान में जैसन झुलसा बीमारी ले दवाई करल जायल उसने करें। साफ शून्य दशमलव दो प्रतिशत या बीम शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत कर छिड़काव करें। रोग रोधी किस्म ए चार शून्य चार, जी वी यू अट्ठाईस, जी पी यू अड़तीस लगाए देवें। अब इकर कटनी और दौरी कैसे करल जाए। बाइल कर पाकल पाछे पहले बाइल के काटल जायल। बाइल के पाँच से सात दिन तक रौद में बेस नियर सुखाए के गरु मन से दौरी कर देल जायल। तले अनाज के हवा में बेस से उड़ाए के दाना के अलगे करल जा सकेल।